Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. आज हम अपने इस वीडियो में practice set number six solve करेंगे। ये है विलोम शब्दों से संबंधित, आर ओ आर ओ दो हज़ार तेईस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये पूर्व की परीक्षाओं के प्रश्न है, ये मेंशन आगे किया हुआ है कि किस एग्ज़ाम में कब आया है। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है दो सौ इक्यावन नंबर का, अवर का विलोम शब्द है। ऑप्शन नंबर बीस का सही है प्रवर, अवर का विलोम प्रवर। लघु का लघु, दीर्घ का तथा कनिष्ठ ज्येष्ठ का विलोम है। अगला है हमारा प्रश्न, अकाल का विलोम है दो सौ बावन नंबर क्वेश्चन। अकाल का विलोम होगा सुकाल, अकाल का विलोम सुकाल है, जबकि वर्तमान का विलोम निवर्तमान है। लघु काल का विलोम दीर्घकाल है। अगला प्रश्न है दो सौ तिरपन नंबर, एकाग्र का विलोम है चंचल, एकाग्र का विलोम चंचल। अगला हमारा प्रश्न है दो सौ चौवन, कल्पित का विलोम है यथार्थ। क्या है? कल्पित का विलोम यथार्थ है। कल्पनाहीन का विलोम कल्पना युक्त, प्रकृति का विलोम कृत्रिम है। अगला प्रश्न है दो सौ पचपन नंबर, निम्नलिखित में से उर्वर का विलोम नहीं है। उर्वर का विलोम नहीं है इसमें से ये बताना है। ऑप्शन इसमें देखिए, ऑप्शन नंबर सी उत्पाद। उर्वर का विलोम ऊसर, अनुर्वर और बंजर है, जबकि उत्पाद इससे संदर्भ में सही नहीं है, तो यह उत्पाद होगा। ठीक, अगला है दो सौ छप्पन नंबर, आरोह का विलोम अवरोह, ऑप्शन नंबर ए सही है। इसमें और दिया है अवसान का विलोम, अवसान का अर्थ मृत्यु है, इसके अतिरिक्त अन्य विकल्प दूसरे भावों को व्यक्त करते हैं। चलिए दो सौ सत्तावन नंबर, घात का विलोम प्रतिघात, ऑप्शन नंबर ए सही है इसका। घात का विलोम क्या है? प्रतिघात। और मैं वो आपने लिया है ना, पेन कॉपी लेकर बैठे हैं ना, जो प्रश्न है आप उसमें नोट कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो अच्छा है, आपका शॉर्ट नोट्स तैयार हो जाएगा इस तरीके से। एग्जाम टाइम में आप उसे देख सकेंगे और बहुत जल्दी रिवीजन भी कर सकेंगे। ठीक है, उपकार का विलोम अपकार। अगला हमारा प्रश्न है दो सौ अट्ठावन नंबर, आघात का विलोम क्या है? प्रतिघात। अभी हमने देखा था आघात का विलोम प्रतिघात, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला हमारा प्रश्न है टू फिफ्टी नाइन, संगठन, संगठन, संगठन का विलोम होगा विघटन, संगठन का विलोम विघटन, जबकि विश्लेषण का विलोम संश्लेषण, परमार्थ का विलोम स्वार्थ। इंपॉर्टेंट है परमार्थ भी और विश्लेषण, संश्लेषण, संश्लेषण। अगला है 260 नंबर क्वेश्चन, सत्याग्रह का विलोम, सत्याग्रह का विलोम दुराग्रह। क्या है? दुराग्रह, ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। यहाँ पर देखिए सत्याग्रह का विलोम दुराग्रह है, मिथ्याग्रह भी सत्याग्रह का विलोम है, याद रखिए कि मिथ्याग्रह भी सत्याग्रह का विलोम है, जबकि आग्रह, विग्रह, संग्रह इस प्रश्न के लिए उचित उत्तर नहीं है। अगला है दो सौ इकसठ नंबर, संकल्प का विलोम है विकल्प, संकल्प का विलोम क्या है? विकल्प है।
अगला प्रश्न है दो सौ बासठ नंबर, सहयोगी का सर्वथा उपयुक्त विपरार्थक शब्द क्या है? सहयोगी का होगा प्रतियोगी। क्या होगा? सहयोगी का उपयुक्त विपरार्थक शब्द प्रतियोगी है। प्रतिकूल का विलोम अनुकूल, प्रतिकूल का प्रतिकूल का विलोम अनुकूल। अगला है दृश्य का विलोम होगा अदृश्य, दृश्य का विलोम अदृश्य। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है टू सिक्सटी फोर नंबर, क्षणिक का सही विलोम शब्द है। क्षणिक का विलोम होगा शाश्वत, बी ऑप्शन सही है। क्षणिक का विलोम शाश्वत। अल्प, क्षर, विमुख का विलोम क्रमशः क्या है? अल्प का होगा अति, क्षर का विलोम, क्षर का विलोम अक्षर, ये उछल लिखा हुआ है लेकिन अक्षर आ होता है अक्षर, और विमुख का विलोम उन्मुख। अगला प्रश्न है असीम का विलोम क्या होगा? ससीम, असीम का विलोम ससीम, ऑप्शन नंबर ए सही हुआ। अगला प्रश्न है हमारा 266 नंबर, इनमें से अनुग्रह शब्द का विलोम कौन है? अनुग्रह का विलोम विग्रह होगा। क्या होगा? अनुग्रह का विलोम विग्रह। ग्रहण का अर्पण, ग्रहण अर्पण का विलोम होता है। नोट कर लीजिए, अनुग्रह का विग्रह, ग्रहण का अर्पण, ये ग्रहण का अर्पण जरूर नोटिस कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है 267 नंबर, अनुग्रह फिर से आ गया है, अनुग्रह का विग्रह, देखिए कई एग्जाम में आ चुका है। अगला है 268 नंबर क्वेश्चन, निद्रा का विलोम अनिद्रा। क्या है? निद्रा का विलोम अनिद्रा। इसका विलोम जागरण भी हो सकता है निद्रा का, याद रखिएगा, नोट कर लीजिए। निद्रा लिखिए, उसका विलोम लिखिए अनिद्रा और क्वामा लगाकर जागरण लिख लीजिए। शयन निद्रा का समानार्थी शब्द है, जबकि मूर्छित मौन अलग अलग अर्थ प्रकट करते हैं। अगला 269 नंबर क्वेश्चन, तेजस्वी का विलोम होगा निस्तेज। क्या होगा? तेजस्वी का विलोम होगा निस्तेज। कांतियुक्त तेजवान का समानार्थी है। अगला है 270 नंबर, ज्येष्ठ का विलोम क्या होगा? कनिष्ठ। ये भी हमने देखा था ना, ज्येष्ठ का विलोम क्या होगा? कनिष्ठ। ये मेंस में आया था यूपी पीसीएस 2017 में। अगला है हमारा प्रश्न, ज्येष्ठ का विलोम कनिष्ठ हमने देखा, इसके साथ ही अग्रज अनुज का विलोम है, ये भी नोट कर लीजिए, अग्रज अनुज का। फिर से आ गया है कनिष्ठ का विलोम ज्येष्ठ, हमें पता ही है। अनुज किसका था? अग्रज का, अभी ऊपर हमने देख ही लिया है। अगला है शुष्क का विलोम होगा आर्द्र। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आर्द्र होगा। शुष्क का विलोम आर्द्र होगा, जबकि उष्ण शीत का विलोम है, ये उष्ण लिखा है ना, इसका विलोम क्या है? शीतण, शीत, जबकि ठंडा, ये ठंडा दिया हुआ है, इसका गर्म विलोम है। ठीक, अगला प्रश्न है दो सौ तिहत्तर नंबर, आर्द्र का विलोम फिर से आ गया, आर्द्र का विलोम अनार्द्र। क्या है? आर्द्र का विलोम अनार्द्र। शुष्क भी होता है इसका विलोम, अभी हमने ऊपर देखा। नम सजल आर्द्र के पर्यायवाची शब्द हैं। ये जो आर्द्र है इसका पर्यायवाची नम, गीला, सजल, अगला है टू सेवेंटी फोर, श्रोता का विलोम क्या है? श्रोता का है वक्ता, श्रोता का विलोम वक्ता। वाचाल मूक का विलोम है, ये वाचाल लिखा है ना, ये मूक का विलोम है। अगला है दो सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, उत्थान का विलोम पतन, ऑप्शन नंबर बी, उत्थान का पतन होता है विलोम शब्द। इसमें और भी दिए हुए हैं, पाताल आकाश का विलोम है, जबकि उन्नति अवनति का, निम्न उच्च का विलोम है। अगला है दो सौ छिहत्तर नंबर, मानवीय का विलोम शब्द बताइए। अमानवीय, ऑप्शन नंबर सी सही है। मानवीय का विलोम अमानवीय, मानुष एवं मानव एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, जबकि अमानवता मानवता का विलोम है। अमानवता मानवता का विलोम है, पर मानव लिखा है केवल मानवता होता तो ठीक है, इसमें आप चेक कर लीजिए, मानवता अमानवता का है। अगला है दो सौ सतहत्तर नंबर, चेतन का विलोम, चेतन का अचेतन क्या है? चेतन का विलोम अचेतन, इसका विलोम जड़ भी हो सकता है, चेतन का विलोम जड़ भी हो सकता है। देखिए दोनों हो सकते हैं, अचेतन भी हो सकता है और जड़ भी हो सकता है। इसमें ये निकेतन दिया है, निकेतन का मतलब घर होता है, जबकि सचेतन दिया हुआ सचेतन चेतन सहित होता है। ठीक, अगला है हमारा दो सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, आकर्षण का विलोम क्या है? आकर्षण का होगा विकर्षण। नोट कीजिए, आकर्षण का विकर्षण, आकर्षण का विकर्षण। अगला है 279, उपमान का विलोम क्या है? उपमेय। उपमान का विलोम उपमेय। मान का विलोम अपमान, समान का विलोम असमान। ठीक, नोटिस करते जाइए सबको। 280 नंबर, अनुनासिक का विलोम होगा निर्नुनासिक। निर्नुनासिक, ये भी नोट कीजिए, अनुनासिक का निर्नुनासिक। अगला प्रश्न है, ऐतिहासिक का विलोम होगा अनैतिहासिक। ये सब इंपॉर्टेंट है। पुरस्कार का विलोम दंड, ऑप्शन नंबर इसका बी सही है। आशीर्वाद का विलोम अभिशाप होता है, कोप का विलोम कृपा है। अगला हमारा प्रश्न है, आकाश का विलोम, आकाश का पताल होता है। गगन एवं नभ आकाश के पर्यायवाची हैं, जबकि स्वर्ग नर्क का विलोम है। स्वर्ग नर्क का है और आकाश पताल का ही हम देख चुके हैं। अगला हमारा प्रश्न है 283 नंबर, मग्न का विलोम, मग्न का दुखी, मग्न का विलोम दुखी होता है। प्रसन्न खुश मग्न के पर्यायवाची हैं, जबकि दुख सुख का विलोम है। मगन का क्या होता है विलोम? मतलब मगन मतलब खुशी होता है और इसका विलोम होता है दुखी। अगला 284 नंबर क्वेश्चन, ओहो कहाँ चला गया, 284 नंबर क्वेश्चन था हमारा।
उपमेय का सर्वथा उपयुक्त विपरार्थक। उपमेय का होगा अनुपमेय। क्या है? अनुपमेय। नोट कीजिए, उपमेय का अनुपमेय। और जो आपने भी नोट किया है, सुबह उठेंगे आप, उसको पंद्रह मिनट या दस मिनट भी देखेंगे ना, तो आपका वो फिर से रिकॉल हो जाएगा जो आपने पढ़ा है। और आपको उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी जितनी आप सोच रहे हैं कि आपको एक एक शब्द कैसे याद होगा। और अभी आपके पास डेढ़ महीना है, आधा घंटा, और बहुत वीक है तो एक घंटे दे देंगे ना तो आपके तो बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे हिंदी में। ठीक है, अगला देखते हैं हम अपना उपमेय का अनुपमेय हो गया, और इसमें दिया हुआ है अतुलनीय का विपरार्थक शब्द तुलनीय होता है, अनुपमित का होता है उपमित। अगला प्रश्न है 285 नंबर, वादी का विलोम है, वादी का अवादी होगा, प्रतिवादी। वादी का विलोम देखिए इसमें क्या है, प्रतिवादी, ऑप्शन नंबर सी सही है इसका। अगला है 286 नंबर, अधम का विलोम क्या होगा, उत्तम। अधम का विलोम उत्तम होगा। धर्म अधर्म का विलोम होगा। महत लघुत्तम का, महत्तम लघुत्तम का विलोम है। अगला है कीर्ति का विलोम क्या होगा, कीर्ति का होगा अपकीर्ति। क्या है, कीर्ति का विलोम अपकीर्ति है। अगला है 288 नंबर, तुच्छ का विलोम महान होता है। तुच्छ का विलोम महान, जबकि कायर साहसी का विलोम है क्षुद्र, विराट, विशाल या महान का होता है। अगला हमारा प्रश्न है 289 नंबर, नश्वर शब्द का विलोम क्या है? नश्वर का होता है शाश्वत। नश्वर का विलोम शाश्वत है। नित्य का विलोम अनित्य है। स्थायी का विलोम अस्थायी होता है। अमर मर्त्य का विलोम है। अगला हमारा प्रश्न है 290 नंबर, चिरंतन का सही विलोम है नश्वर। चिरंतन का सही विलोम शब्द है नश्वर। चिरंतन का सही विलोम नश्वर। अचिंतन का विलोम है चिंतन। अचर का विलोम चर होता है। अचेतन का चेतन होता है। अगला है 291 नंबर क्वेश्चन, चिरंतन अगेन चिरंतन आ गया, ये 2016 में आया था, ये 2010 में आया था। का विलोम शब्द लिखिए, चिरंतन का क्या है, नश्वर, और इसमें भी तो नश्वर ही था। ठीक, अगला है 292, विस्तृत का विलोम है संक्षिप्त। विस्तृत का विलोम संक्षिप्त होगा, जबकि स्तुति निंदा का विलोम है। संयुत च्युत का विलोम है। अगला है 293 नंबर, विशिष्ट का विलोम क्या होता है, सामान्य होता है। ऑप्शन नंबर ए, विशिष्ट का विलोम सामान्य। इसका विलोम साधारण भी हो सकता है। अब विशिष्ट लिखकर सामान्य लिखिए, फिर स्लैश लगा के साधारण लिखिए, ये कल भी मैंने बताया था। हम्म, शिष्ट का विलोम अशिष्ट, ज्येष्ठ का विलोम कनिष्ठ, ये भी हो गया है। मतलब कुछ कुछ रिपीटेड हैं।
नोट कर लीजिए, आपका नोट, शॉर्ट नोट्स तैयार हो जाएगा। टू फोर नाइन्टी फोर, निर्मल का विलोम क्या होगा? निर्मल का मलिन होगा। निर्मल का विलोम मलिन होता है, जबकि पवित्र और पावन पर्यायवाची शब्द हैं। निर्झर झर का विलोम है, निर्झर झर का विलोम है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कृपा का विलोम है? कृपा का विलोम होगा कोप, ऑप्शन नंबर ए। कृपा का विलोम कोप होगा। और इसमें जो दिया है, क्या लिखा है? कोप के अन्य पर्याय हैं अमर्ष, असूया, आको, आक्रोश, ताप, संताप, क्षोभ, रुष्टि, ये सब कोप के पर्यायवाची हैं। टू नाइन्टी सिक्स नंबर, स्थूल का विलोम क्या होगा? स्थूल का होगा सूक्ष्म, स्थूल का विलोम सूक्ष्म होगा। प्रतिकूल अनुकूल का विलोम है, जबकि भीमकाय भी स्थूल का पर्यायवाची है। अगला है टू नाइन्टी सेवन, जारज का विलोम क्या होगा? औरस होगा। जारज का विलोम औरस। प्रदत्त का विलोम लब्ध होता है, दत्तक जारज का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है टू नाइन्टी एट नंबर, मिश्रण शब्द का विलोम है रुक्ष। मिश्रण का विलोम शब्द क्या होता है? रुक्ष होता है। दोबारा फिर ये एग्जाम में आया है टू नाइन्टी नाइन नंबर, मिश्रण का विलोम अभी हमने देखा था रुक्ष होता है, नोट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स ये आज का हमारा वीडियो है, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।